प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने सी ओ पी डी का एक कारण अस्थमा जो था उसको रिव्यू कर लिया था। अब सेकंड सबसे मेन कॉज जो है सी ओ पी डी का bronchitis, उसको रिव्यू करते हैं। bronchitis क्या होता है? तो bronchitis इसमें आइटिस आ रहा है। आइटिस का मतलब तो सिंपल इन्फ्लामेशन होता है और ब्रोंकाई मतलब ब्रोंकियल ट्यूब, मतलब ब्रोंकियल ट्यूब जो है उसकी जो लाइनिंग होती है, लाइनिंग का मतलब सबसे अंदर की सतह जो होती है जो कि म्यूकस मेम्ब्रेन की बनी होती है, उसके अंदर इन्फ्लामेशन का होना, उसको ही bronchitis कहा जाता है। तो नॉर्मल bronchitis या ब्रोंकियल ट्यूब है क्या चीज़? तो ब्रोंकियल ट्यूब क्या होती है कि ट्रेकिया जो होती है वो लेफ्ट और राइट ब्रोंकाई के अंदर डिवाइड होती है और ये लेफ्ट और राइट ब्रोंकाई जैसे लंग्स में एंट्री करती है और ब्रांचों के अंदर जो है वो डिवाइड हो जाती है। राइट वाली तो तीन में जबकि लेफ्ट वाली दो ब्रांचों में डिवाइड होती है, वो और जाके और फिर ब्रांचों के अंदर डिवाइड होती जाती है। ये क्या होती है, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है, मतलब ट्यूब होती है जिसकी सबसे बाहर की कवरिंग जो होती है वो तो कार्टिलेज की बनी होती है, जबकि मिडल वाली जो होती है वो स्मूथ मसल्स जो होते हैं उसकी होती है। इनर जो होती है वो सिलिएटेड कॉलमनार एपिथेलियम जिसमें गोबलेट सेल होते हैं उसको म्यूकस मेम्ब्रेन भी कहते हैं, उसकी बनी होती है। इसी म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है इनर की लाइनिंग, उसके अंदर क्या हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है और उस इन्फ्लामेशन के कारण से वहाँ पर एयरवे जो है उसके अंदर ऑब्स्ट्रक्शन पैदा होता है, मतलब अवरोध पैदा होता है और उसके कारण से एयर का पासेज जो है वो प्रॉपर नहीं हो पाता और उसी कंडीशन को bronchitis कहा जाता है। तो ये एक तरह से ये सी ओ पी डी जो है उसका एक बड़ा कारण जो है वो भी हो जाएगा। bronchitis जो है उसके कारण के कि क्या कारण होते हैं bronchitis के होने के, तो सबसे बड़ी चीज़ तो क्या हो रही है, यहाँ इन्फ्लामेशन हो रहा है। तो इन्फ्लामेशन जो भी होता है बॉडी में कोई भी, उसके पीछे तीन ही फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होता है, या तो कोई बायोलॉजिकल एजेंट होगा, या कोई फिजिकल एजेंट होगा, या कोई केमिकल एजेंट होगा। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, इन्फ्लामेशन हो रहा है। तो इन्फ्लामेशन का जो एक बड़ा कारण जो होता है वो होता है तो इन्फेक्शन होता है। तो इन्फेक्शन के कारण से क्या होता है, इन्फ्लामेशन हो सकता है। मेनली इन्फेक्शन जो होता है इसके अंदर वो होता है, एक तो बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो सकता है। बैक्टीरिया जैसे कि स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया है, स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया है, सुडोमोनास बैक्टीरिया जो है या क्लेबसिएला बैक्टीरिया जो है उसके इन्फेक्शन के कारण से होता है। दूसरा सबसे बड़ा कारण जो होता है वो होता है वायरल का इन्फेक्शन होता है। वायरल जैसे कि कॉमन कोल्ड का जो वायरस होता है, इन्फ्लुएंजा या फ्लू वायरस जिसको कहा जाता है, कोरोना वायरस जो है, एडिनो वायरस होता है, राइनो वायरस होता है, वो वायरस जो होते हैं वो इन्फेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ज़्यादातर bronchitis जो होता है वो वायरल इन्फेक्शन के कारण से भी होता है। तीसरा जो इसका कारण जो होता है या बड़ा कारण जो होता है वो होता है स्मोकिंग। तो स्मोकिंग के कारण से भी bronchitis हो सकता है। स्मोकिंग के कारण से क्या होता है कि स्मोकिंग करते हैं उसके अंदर क्या होता है, स्मोक होता है। वो स्मोक जो होता है वो क्या करता है, म्यूकस मेम्ब्रेन में इरिटेशन पैदा करता है और उसके कारण से वहाँ इन्फ्लामेशन हो सकता है। ठीक वैसा ही एक और कारण होता है एयर पोल्यूशन के कारण से कि पॉल्यूटेड एयर जो है उसके अंदर रेस्पिरेशन कर रहा है, मतलब इनहेलेशन कर रहा है, तो सांस लेने के कारण से जो एयर पोल्यूशन जो होते हैं वो पोल्यूशन क्या होगा कि रेस्पिरेशन के माध्यम से ब्रोंकस में जाएगा और वहाँ पर जाके उसकी म्यूकस मेम्ब्रेन में इरिटेशन पैदा करेगा और उसके कारण से वहाँ इन्फ्लामेशन होगा। तो ये मेनली इसके कॉज हो जाएंगे bronchitis के।
इसके अलावा कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं, जैसे कि माल न्यूट्रिशन जो होता है वो कुपोषित व्यक्ति होता है उसके अंदर, या इम्यूनो डेफिशिएंसी पर्सन जो होता है, मतलब ऐसा व्यक्ति जिसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम है, उस व्यक्ति में भी bronchitis होने की संभावना ज़्यादा रहती है। एक जी ई आर डी जो होता है, गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज, जिस पर स्टोमक जो है उसका एसिड जो है वो रिफ्लक्स होकर माउथ के अंदर आता है और वहाँ से वो फिर एस्पिरेट होकर कहाँ जा सकता है, ब्रोंकस के अंदर जा सकता है। और वो एसिड जो होता है वो क्या कर सकता है, ब्रोंकस की म्यूकोसा को डैमेज कर सकता है, जिससे वहाँ इन्फ्लामेशन हो सकता है। तो एक कंडीशन ये हो सकती है। अगली कंडीशन जो है वो किसी इरिटेंट जो है उसके एक्सपोजर के कारण से, या किसी इरिटेंट जो है उसको इनहेल करने के कारण से, जैसे टेक्सटाइल है या कोई स्मोक है या कोई फ्यूम है या कोई रासायनिक धुआं जैसे केमिकल स्मोक जो है उसको इनहेल कर ले, उसके कारण से कंडीशन हो सकती है। एक प्रोलॉन्ग्ड इमोबिलाइजेशन, लंबे समय तक बेड रिटर्न रहने के कारण, जैसे फ्रैक्चर का पेशेंट या कोमा का पेशेंट है जो लंबे समय तक बेड रिटर्न रहता है, तो उसके कारण से क्या होता है कि उसके अंदर म्यूकस जो है उसका मूवमेंट प्रॉपर नहीं हो पाता, वो म्यूकस बाहर नहीं निकल पाता है और म्यूकस का स्टेसिस होता है, और उस म्यूकस के स्टेसिस के कारण से भी वहाँ पर इन्फेक्शन जो है वो प्रोड्यूस हो सकता है और उसके कारण से भी वहाँ पर इन्फ्लामेशन हो सकता है। तो ये कुछ रिस्क फैक्टर जो है वो हो जाएंगे bronchitis के। अब बात करते हैं bronchitis जो है वो होता कैसे है, इसकी pathophysiology. तो मेन चीज़ क्या है कि किसी भी कारण से, इनमें से किसी भी कारण से क्या हो सकता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उसकी क्या होगी, रेस्पिरेटरी ट्रैक जो है उसके अंदर क्या होगी, एंट्री होगी, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर एंटर करेगा, या फिर स्मोक या एयर पोल्यूशन जो है वो भी क्या करेंगे, रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जाएंगे, ब्रोंकाई के अंदर, तो वो क्या करेंगे कि ब्रोंकस की जो म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है उसके अंदर क्या पैदा करेंगे, इरिटेशन पैदा करेंगे। और उस इरिटेशन के कारण से या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है उसके इन्वेजन के कारण से वहाँ की सेल जो होती है वो क्या होगी, डैमेज हो जाएगी। नॉर्मली बॉडी में जब भी कोई सेल डैमेज होती है वहाँ पर एक इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होता है वो शुरू होता है। मतलब होता क्या है कि सेल डैमेज होने पर वहाँ पर क्या होगा, केमिकल जो है जैसे ब्रेडिकाइनिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, हिस्टामिन, सीरोटोनिन और ल्यूकोट्राइन जो है वो रिलीज होंगे, और ये सब केमिकल जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होता है इन्फ्लामेशन के लिए। तो सेल डैमेज होने पर वहाँ पर इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स शुरू हो जाएगा। जैसे इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स शुरू होगा वहाँ पर क्या होगा कि ये जो म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है उसके अंदर क्या हो जाएगा, एडिमा हो जाएगा, मतलब वो हाइपर एमिक हो जाएगी। और हाइपर एमिक होने के कारण से उसके अंदर क्या हो जाएगी, स्वेलिंग हो जाएगी, मतलब म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है वो फूल जाएगी। साथ ही साथ वहाँ पर क्या होगा कि वहाँ के जो म्यूकस सिक्रेटिंग सेल होते हैं, गोबलेट सेल, वो भी क्या होगी, प्रोलिफरेट हो जाएगी, मतलब उनका आकार जो है वो भी बढ़ जाएगा और वो म्यूकस का प्रोडक्शन जो है वो भी इंक्रीज कर देगी। उसके कारण से क्या होगा कि एक तरफ से तो म्यूकस का प्रोडक्शन जो है वो क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा, और दूसरी तरफ से क्या होगा कि ये जो म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है वो एडिमेटस हो जाएगी, मतलब फूल जाएगी। और साथ ही साथ वहाँ के जो स्मूथ मसल जो होते हैं उसमें भी क्या होगा, कॉन्ट्रैक्शन जो है वो पैदा होगा इन्फ्लामेशन के कारण से, तो वहाँ पर भी एक तरह से स्पाज्म की कंडीशन होगी। तीनों ही कंडीशन के कारण से क्या होगा कि ये जो ल्यूमन जो होता है वो क्या था, बड़ा था, छोटा हो गया, मतलब ल्यूमन जो होता है वो नेरो हो जाएगा, ल्यूमन जो होता है नलिका वो सिकुड़ जाएगा, तो उसके कारण से एयरवे जो है वो क्या हो जाएगा, नेरो हो जाएगा। जब एयरवे अगर नेरो हो गया तो वहाँ से एयर की जो एंट्री और एग्जिस्ट जो हो रहा है, मतलब एयर का जो पासेज हो रहा है हवा, का आदान प्रदान वो क्या होगा, कम हो जाएगा, मतलब वो डिक्रीज हो जाएगा। और एयर के आदान प्रदान के डिक्रीज होने के कारण से पेशेंट जो है उसको ब्रीथिंग के अंदर क्या होगी, डिफिकल्टी होगी, तो रेस्पिरेशन के अंदर परेशानी आएगी। रेस्पिरेशन के अंदर डिफिकल्टी होना उसको ही डिस्निया कहा जाता है। तो इसके अंदर क्या होगा, डिस्निया की कंडीशन जो है वो उत्पन्न होगी। तो ये तो इसकी pathophysiology होगी। अब अगर बात करें अपन इसके साइन एंड सिम्टम की, bronchitis जो है उसके क्या साइन एंड सिम्टम जो है वो नज़र आते हैं। तो bronchitis के अंदर मेनली होता क्या है, यहाँ पर इन्फ्लामेशन, ठीक है, ब्रोंकस की म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर इन्फ्लामेशन हो रहा है और उसके कारण से गोबलेट सेल जो है वो क्या करते हैं, म्यूकस का एक्सेस प्रोडक्शन करते हैं। एक्सेस म्यूकस प्रोडक्शन होगा तो वहाँ ज़्यादा म्यूकस बनेगी, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या करेगा, उस म्यूकस जो है उसको बाहर निकालने की कोशिश करेगा, मतलब उसको बाहर निकालेगा। साथ ही साथ वहाँ पर क्या होगा, इन्फ्लामेशन के कारण से इरिटेशन भी पैदा होगा। तो उस इरिटेशन कम करने के लिए म्यूकस जो है इसको एक्सपेल करने के लिए फोर्स के साथ एयर बाहर जाएगी, मतलब उसको क्या होगा, कफ या खांसी आएगी। अब bronchitis के अंदर जो कफ या खांसी आती है वो कैसे आती है, परसिस्टेंट आती है, मतलब लगातार आती है और लंबे समय तक आती है और बहुत तेज़ जो है वो खांसी आती है, तीव्र खांसी आती है इसके अंदर। साथ ही साथ क्या होगा, खांसी के साथ ही साथ म्यूकस जो इसका एक्सेस प्रोडक्शन हो रहा है उसके कारण से क्या होगा, स्पुटम भी आएगा, मतलब खांसी के साथ साथ स्पुटम जो है बलगम वो भी आता है। बलगम जो होता है वो यदि नॉर्मल वायरल का इन्फेक्शन हो रहा है, स्मोकिंग के कारण से हो रहा है तो नॉर्मल रहता है, जबकि बैक्टीरियल का इन्फेक्शन हो रहा है तो वो बलगम जो होता है स्पुटम वो कैसा हो सकता है, पुरुलेंट जो है वो हो सकता है, ऑर्डर युक्त हो सकता है, बदबूदार पुरुलेंट जो होता है पस युक्त वैसा हो सकता है। सेकंड सिम्टम जो है वो विजिंग साउंड जो है वो सुनाई देंगे। होगा क्या, यहाँ पर एयरवे जो है वो नेरो हो जाएगा। एयरवे नेरो होने के कारण जैसे ही एयर का पासेज होगा वो एयर क्या होगी वहाँ पर टकराएगी, जैसा बांसुरी जो है हवा फूकने पर बांसुरी के अंदर एयर ऑब्स्ट्रक्शन के कारण से आवाज़ प्रोड्यूस होती है, ठीक वैसा ही यहाँ पर भी क्या होगा, विसल की तरह साउंड जो है वो सुनाई देगा और विसल की तरह साउंड सुनाई देना उसको विजिंग साउंड कहा जाता है। तो एयरवे में नेरोइंग होने के कारण से, ऑब्स्ट्रक्शन के कारण से विजिंग साउंड जो है वो सुनाई देना। थर्ड वन क्या होगा यहाँ पर कि एयर जो है उसकी प्रॉपर एक्सेल एक्सपेल नहीं हो पाएगी, पूरी तरह से एयर जो है लंग से खाली नहीं हो पाएगी। सेकंड चीज़ क्या हो रही है, वहाँ पर म्यूकस का एक्सेस प्रोडक्शन हो रहा है, उसके कारण से चेस्ट जो होता है उसके अंदर क्या होगा, टाइटनेस होगी, मतलब छाती के अंदर दबाव जो है वो महसूस होगा या तनाव जो है वो महसूस होगा। अगली चीज़ क्या होगी, उसको अगला सिम्टम क्या नज़र आएगा, डिस्निया जो है, जैसा कि हमने बात की थी वेंटिलेशन जो है वो रिड्यूस हो जाएगा और वेंटिलेशन रिड्यूस होते ही बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी होगी, बॉडी जो है वो डिमांड करेगी ज़्यादा ऑक्सीजन की, तो रेस्पिरेशन रेट जो है वो क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी। लेकिन क्या हो रहा है यहाँ पर, ल्यूमन जो है वो नेरो हो रहा है, उसके कारण से एयर का पासेज वो प्रॉपर नहीं हो पाएगा और उसके कारण से उसको ब्रीथिंग के अंदर डिफिकल्टी होगी और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो जाएगा। मतलब रेस्पिरेशन रेट जो है वो तो इंक्रीज होगी और साथ ही साथ रेस्पिरेशन के अंदर डिफिकल्टी होगी और उसको ही कहा जाता है डिस्निया जो है वो कहा जाता है। डिस्निया को डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग मतलब सांस लेने के अंदर परेशानी होना, उसको ही डिस्निया कहा जाता है। तो अगला सिम्टम जो है वो डिस्निया का नज़र आएगा। अगली चीज़ क्या होगी, उसको इन्फेक्शन जो है वो हो रहा है और इन्फेक्शन के कारण से क्या हो सकता है, फीवर आ सकता है। हालांकि bronchitis के अंदर फीवर जो होता है वो ज़्यादातर लो ग्रेड फीवर आता है, मतलब हल्का बुखार जो है वो आ सकता है। अगला वायरल का इन्फेक्शन हो रहा है तो उसके कारण से अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो है वो भी प्रभावित हो रहा है, उसके कारण से उसको सोर थ्रोट जो है उसकी कंडीशन जो है वो भी हो सकती है। कॉमन साइन एंड सिम्टम जो है वो इसमें नज़र आएंगे। अब बात करते हैं अपन diagnostic evaluation की। bronchitis के अंदर क्या क्या diagnostic evaluation किए जाते हैं। तो diagnostic evaluation जो है इसका सेम अस्थमा जो होता है सी ओ पी डी का वैसा ही किया जाएगा। एक तो फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन के अंदर लंग साउंड जो है वो सुनते हैं, जिसमें वीजिंग साउंड जो है वो सुनाई देगा। सेकंड चीज़ इसके अंदर जो की जाती है वो ब्लड टेस्ट जो है वो किए जाते हैं। ब्लड टेस्ट के अंदर मेनली उसके अंदर डब्ल्यू बी सी काउंट जो है वो क्या हो सकता है, बढ़ा हुआ मिल सकता है क्योंकि इसमें इन्फेक्शन होता है उसके कारण से। इसके अलावा ई एस आर जो होता है एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट जिसको कहा जाता है वो भी उसके अंदर बढ़ा हुआ मिल सकता है इन्फेक्शन के कारण से। एक सी आर पी जो होता है, सी रिएक्टिव प्रोटीन जो होता है वो भी इन्फ्लामेशन हो रहा है उसके कारण से बढ़ा हुआ मिल सकता है। जो किया जाता है वो चेस्ट एक्सरे किया जाता है। चेस्ट एक्सरे के अंदर ब्रोंकोवास्कुलर लाइनिंग जो है या मार्किंग जो है वो चेस्ट एक्सरे के अंदर दिखाई दे सकती है, क्योंकि ब्रोंकस जो है इसके अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है, वहाँ म्यूकस का कलेक्शन होता है, उसके कारण से वहाँ पर उसकी लाइनिंग जो है एक्सरे के अंदर वो दिखाई दे सकती है। फोर्थ वन जो किया जाता है इसमें वो है पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट जो है वो किया जाता है। पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट के द्वारा विभिन्न लंग्स वॉल्यूम जो है उसको निकाला जाता है। bronchitis की कंडीशन के अंदर एक्सपायरेटरी फ्लो रेट जो है वो कम मिल सकता है क्योंकि एयरवे के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है और उसके कारण से एयर जो है वो पूरी तरह से एक्सपेल नहीं हो पाती। इसके अलावा टोटल लंग कैपेसिटी जो है वो भी बढ़ी हुई मिल सकती है, रेसिडुअल वॉल्यूम जो है वो भी बढ़ा हुआ मिल सकता है। अगला ए बी जी एनालिसिस जो है वो किया जाता है, आर्टीरियल ब्लड गैस एनालिसिस। और आर्टीरियल ब्लड गैस एनालिसिस के अंदर ऑक्सीजन सेचुरेशन रेट जो है वो कम मिल सकती है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बढ़ी हुई मिल सकती है, तो एक तो ये भी किया जाता है। इसके अलावा अगली जो जांच की जाती है इसमें वो होती है ब्रोंकोस्कोपी जो है वो की जाती है। तो एंडोस्कोप के द्वारा ब्रोंकस जो है उसको फिर क्या करते हैं, विजुलाइज करते हैं। उसके अंदर ब्रोंकस जो है उसके अंदर एडिमा या स्वेलिंग जो है वो मिल सकती है, साथ ही साथ एक्सेस म्यूकस जो है वहाँ पर वो भी दिख सकता है। तो ये कुछ diagnostic evaluation जो है वो हो जाएंगे bronchitis के अंदर। management की अगर बात करते हैं कि bronchitis का क्या management रहेगा, तो सबसे पहले मेडिकल management, और मेडिकल management के अंदर फार्माकोलॉजिकल management. फार्माकोलॉजिकल management के अंदर एक तो एंटीबायोटिक थेरेपी जो है वो काम में ली जाती है क्योंकि इन्फेक्शन होता है और इन्फेक्शन के ट्रीट करने के लिए एंटीबायोटिक जैसे एमोक्सिसिलिन है, एजिथ्रोमाइसिन है, सिफेलोस्पोरिन है, एथ्रोमाइसिन है इत्यादि एंटीबायोटिक जो है वो इसमें काम में ली जाती है। सेकंड चीज़ जो इसमें काम में ली जाती है वो ब्रोंकोडायलेटर जो है वो काम में लिए जाते हैं। मिथाइल ज़ैंथाइन ब्रोंकोडायलेटर जो है वो काम में लिए जाते हैं ताकि ब्रोंकस जो है वो क्या हो, डायलेट हो जाए और एयरवे जो है वो ओपन हो जाए, ताकि एयर का एक्सचेंज जो है वो प्रॉपर हो सके, एयर का पासेज प्रॉपर हो सके। ब्रोंकोडायलेटर में मिथाइल ज़ैंथाइन ब्रोंकोडायलेटर डेरीफाइलिन जैसे एमिनोफाइलिन, थियोफाइलिन जो है वो इसमें काम में लिया जाता है। एक बीटा टू एगोनिस्ट जो होती है वो काम में ली जाती है। बीटा टू एगोनिस्ट जो होती है वो भी ब्रोंकस को डायलेट करने का काम करती है। वो स्मूथ मसल जो होती है उसको रिलैक्स करती है, उसको रिलैक्स करके ब्रोंकस को डायलेट करने का काम करती है, जिसमें साल्बुटामोल है या टर्बुटालाइन जो होती है वो कॉमनली यूज़ की जाती है। एक ब्रोंकस डायलेटर के अंदर ही एंटीकोलिनर्जिक जो है वो काम में लिया जाता है। एंटीकोलिनर्जिक भी जो है वो क्या करते हैं कि स्मूथ मसल्स जो है उसको रिलैक्स करते हैं, जिससे ब्रोंकस जो है वो डायलेट हो जाती है। तो ये भी एक तरह की ब्रोंको डायलेटर जो है उसी की तरह की ड्रग होगी, जिसमें आइप्राट्रोपियम ब्रोमाइड जो है वो इसमें काम में लिया जाता है। अगली चीज़ जो होती है इसके अंदर वो एक तो म्यूकोलाइटिक एजेंट जो है वो काम में लिए जाते हैं। म्यूकोलाइटिक एजेंट जो होते हैं वो क्या करते हैं, म्यूकस जो है उसको लूज़ करते हैं और म्यूकस के प्रोडक्शन जो है उसको कम करने का काम करते हैं। उसमें जो काम में ली जाती है एमोट्रोक्सल जो है या ब्रोमहेक्सिन जो है वो इसमें काम में लिए जाते हैं। अगला इसके अंदर कफ जो है उसको सप्रेस करने के लिए कफ सप्रेसेंट जो है वो काम में लिए जाते हैं। एंटीट्यूसिव ड्रग जो होती है वो इसके अंदर काम में ली जाती है, जैसे कोडिन है, डेक्स्ट्रोमॉर्फोन होती है या एंटीट्यूसिव ड्रग जो होती है वो इसमें काम में ली जाती है। अगला इन्फ्लामेशन जो हो रहा है उसको कम करने के लिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग जो होती है, जैसे मिथाइलप्रेडनिसोलोन है, प्रेडनिसोलोन है, बीटामिथासोन है, या इनहेलेशन के द्वारा ड्रग जो होती है कॉर्टिकोस्टेरॉइड जैसे बेक्लोमेथासोन जो होती है वो काम में ली जाती है। तो ये इसका मेनली फार्माकोलॉजिकल management जो है वो हो जाएगा। नेक्स्ट आता है इसका नॉन फार्माकोलॉजिकल management. और नॉन फार्माकोलॉजिकल management के अंदर एक तो एयरवे जो है उसको ओपन करने के लिए सक्शनिंग की जाती है, तो ट्रेकियोब्रोंकियल सक्शनिंग जो है वो की जाती है, उसके द्वारा जो म्यूकस जो है उसको रिमूव किया जाता है। सेकंड चीज़ जो काम में ली जाती है इसके अंतर्गत वो काम में ली जाती है स्टीम इनहेलेशन जो है वो काम में लिया जाता है। स्टीम इनहेलेशन के द्वारा जो ब्रोंकस की म्यूकस लाइनिंग में इन्फ्लामेशन जो हो रहा है वो भी कम होता है, साथ ही साथ म्यूकस जो है वो भी लूज होकर रिमूव होती है। अगली चीज़ जो काम में ली जाती है वो है नेबुलाइजेशन जो है वो काम में लिया जाता है। नेबुलाइजेशन के द्वारा साल्बुटामोल जो है या टर्बुटालाइन जो है इनहेलेशन के द्वारा दी जाती है और वो क्या करती है, ब्रोंकस को डायलेट करती है, साथ ही साथ म्यूकस जो है उसको लूज़ करने का काम भी करती है। अगली चीज़ इसके अंदर जो काम में ली जाती है, यदि ऑक्सीजन सेचुरेशन रेट जो है वो कम आती है तो उस कंडीशन के अंदर ऑक्सीजन जो है उसका एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है। अगली चीज़ जो इसमें काम में ली जाती है वो है डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज और कफिंग एक्सरसाइज जो है वो काम में ली जाती है, जिसके द्वारा रेस्पिरेशन जो है उसके अंदर दिक्कत नहीं हो, म्यूकस जो है उसका क्या हो जाए, एक्सपल्शन हो जाए, म्यूकस जो है वो बाहर आ जाए। एक पोस्चुरल ड्रेनेज जो है वो भी काम में लिया जाता है। पोस्चुरल ड्रेनेज के द्वारा म्यूकस जो होता है उसको बाहर निकाला जाता है ताकि चेस्ट के अंदर टाइटनिंग जो हो रही है वो कम हो जाए और ब्रीथिंग के अंदर उसको डिफिकल्टी नहीं हो। पेशेंट जो इसको फाउलर पोजीशन जो है वो प्रोवाइड करानी है। फाउलर पोजीशन के अंदर हाई फाउलर पोजीशन या सेमी फाउलर पोजीशन जो प्रोवाइड कराते हैं ताकि लंग्स जो है उसका एक्सपेंशन हो सके और उसको ब्रीथिंग के अंदर डिफिकल्टी वो है वो नहीं हो। अगला पेशेंट जो है उसको फ्लूइड इंटेक जो है उसके लिए एनकरेज करना है ताकि म्यूकस जो है वो लूज हो जाए और म्यूकस जो है उसका एक्सपल्शन हो जाए। तो ये था bronchitis का नॉन फार्माकोलॉजिकल management और ये थे bronchitis की डिसीज कंडीशन। इसका जो नर्सिंग केयर प्लान जो है या नर्सिंग management वो कॉमन रहेगा, जिसको अलग से हम वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अब मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you.